नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है प्रोसंजीत और आप लोग देख रहे हैं टेक हेल्प दोस्तो आज हम इस सर्कुट को बनाना सिखेंगे ये एक एलेक्ट्रोनिक्स फ्यूज सर्कुट है तो चलिए शुरू करते हैं और इस सर्कुट को बनाना सीख लेते हैं दोस्तों इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना पड़ेगा एक fuse holder और एक 100 के register उसके बाद इस register को हम इस fuse holder के इस pin के साथ ऐसे सोड़ा कर देंगे अब हमें लेना पड़ेगा एक by color LED bulb उसके बाद इस by color LED bulb में जो common negative pin है इस pin को हम इस fuse holder के इस pin के साथ और इस by color LED bulb में जो red LED का positive pin है इस pin को हम इस 100 के register के इस pin के साथ ऐसे सोड़ा कर देंगे अब हमें लेना पड़ेगा और एक 100 के register उसके बाद इस register को हम इस by color LED bulb में जो green LED का positive pin है इस pin के साथ ऐसे सोड़ा कर देंगे तो दोस्तों ये circuit complete हो चुका है तो चलिए अब हम इसे चेक करके देखते हैं कर देखते हैं तो दोस्तो इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से एक इलेक्ट्रोनिक्स फ्यूज सर्किट अपने घर पे बना सकते हैं तो दोस्तो आज इतना ही आप लोगों से फिर बात होगी अगले ट्यूटोरियाल में तब तक के लिए बाई फ्रेंड्स और थैंक्स फॉर वाचिंग्स